पूरे धनी पठाई का रहने वाला हूं और गटना ये हुई कि मैं फाज में हूँ, कारे रत हूं, सैनिक हुँ, गटना ये हुई कि हमारे पडोसी हैं, जो हमारा पीछे खेत है उस पे जबर जस्ती मिक्टी डाल रहते हैं या कुछ भी तो हमने उनको ये समझाया कि कि हमारे घर में कोई नहीं है घृत जी नहीं है आप मिट्टी मध डालो उसके वाध वह चले गए उसके वाधर हमारे ग्राम परदान राम मिस रहा हुश की रात में तीन बजे थाने भेजवा के मेरे नाम अपली कैसन दिलाया उसके बाद अनिल कुमार बिशकर्मा और हरंदर जार्दो सिपाही आए बोला कि तुमको एसो साहब याद कर रहे हैं और चलो थाने जल्दी मुझे थाने ले गए तुम मैं थाने गया हलके दरोगा से बात कर रहा था तबिया निल कुमार बिशकर्मा ने मेरे तीन चार जापर मारे उसके बाद मुझे बैटा गे बोला इसका 150 में चलान करो किसी तरह वाँ से निकलने के लिए मैंने हाथ पहर जोड़ के सुला जबाटा कराया और जो भी पच्छी पार्टी थी उनके सामने मुझे मार के भगा दिया बोला तुम जाओ सुला नामा पे मैंने साइन किया सब कुछ मैंने किया और उनका कोई बुड़ा था वो मुझे पता नहीं कौन था आज रामु मिसरा आज की दिनाग में रामु मिसरा दो पुलिस आई है बाहर भी पच्ची टीम को भेटा के साइट गार्ड बनाया बोला इसको साले को फसा दो और हरंदर जाट ने मेरे से बोला तुम्हें 151 में बचाया है 4,000 रुपए दे दो मेरे पात 10 बजे रात तक की कॉल भी आई क्या जरूरत थी जब मैं सुला हो गया गया तो मेरे पात क्यों कॉल कर रहे थे किसने मारा पीटा को अनिल कुमार बिश्करमा ये कौन है ये कौन स्टेबल है थानडी अब थानेदार ले क्या जाए थानेदार को मैं रो रो के वहीं बताया कि सर मेरे को मारा है बोला चलो ठीक कोई बात नहीं कोई बात नहीं तुमको मैं सुला करा रहा हूं आप फाउच भी उसके बाद इस पर की रखनेदार है वहीं मैं बोला कि सर मैं भी वर्दीधारी हूं मेरी इज्ज़ते मुझे क्यों मारा गया बोले कोई बात नहीं चलो हो गया जो हो गया तुम जाओ क्या चाहते हूं एस पी से क्या करता है मैं एस पी साब से यह कहना चाहता हूं मेरी नुगरी खत्रें पर सकती है मुझे नयाय दिलाया जाया और मेरे ग्राम परदान पूरी तरह से लगे है पच्ची को लेके उसको धमका के जब बाहर गाओं के समझा बुझा के उससे बयान दिलाया उसको आज सुबा से दो पुलीस गई मेरे घर के सामने से और रामो मिसरा परदान जी अगर नयाय नमिला तो क्या करोगे नयाय नहीं मिला तो मैं मुक मंतरी आवाज के सामने जाए के मुक मंतरी के सामने अपने हाप पे पिट्रोल डाल के उपने खुद को जला दूँगा मेरी हाथ में सम्मान की बात है आप तो लगता है वर्दी में आप भी देश की रच्छा कर रहे हैं आप तरह गटना जी अधिकारियों से बताया आप ने स्पी साथ कप्तान साथ से बताया उन्होंने बोला आपके साथ कोई कुछ नहीं करेगा ना आपके खिलाब मुकदमा लिका जाएगा इसकी जांच होगी और उनके खिलाब कारवाई की जाएगी मैं बहुत बरजानु मुझे निया मिलना चाहिए बस